नमस्कार आप देख रहे हैं देश्वरो जानम मैं हूँ बेनसिर हाश्मी खबरों की शुरुआत करेंगे पहले दिनबर की कुस्ताजा हेडलाइस के साथ फिर बात करेंगे हर्याणा की बड़ी और खास खबरों की हर्याणा में पराली जलने की घटनाओं पर क्रिशी भिवाक का बड़ा एक्षन 24 क्रमचारी सस्पेंड ब्रिस्क समीट में शाविल होने का जान पहुँचे पीम नरेंद्र मोदी बलादी मीर पुतिन के साथ हो सकती है दीपक्षे बैठब बहाविकास अघाडी में सीटों की बन जाएगी बाद शरत पवार से मिलने पहुचे कॉंग्रिस नेता बाला साहिप ठोरात इसके बाद वे उद्रप ठाकरे से भी करेंगे मुलाकाद मद्यपरदेश के जवलपूर ओर्डिनेंस फैक्टरी में धमाका 11 करमचारी गंबी रुप से घायल फैक्टरी के करमचारियों की ओर से रेस्क्यू कारे जारी बाग्रादेशी लेखी का तसलीमा नसरीन का भारती रेजिडेंस परमिट बढ़ाया गया कल ग्रह मंत्रिय अमिशहा से मांगी थी मदद गुजरात की गांदी नगर में नकली जज़ पकड़ा गया विवादित मामलों में फैसले दे कर सो एकर जमीन भी हड़पी बुलन शहर में उक्सिजन सिलेंडर फटने सो हुआ बड़ा हासा ब्लास्ट में एक परिवार की तीन पीडिया समाप्त बात करें शेर बजार की तो सेंसेक्स 930 अंक गिर कर 8220 पर हुआ बंद तो वही निप्टी भी 309 अंक गिरा ये ती दिन बर की बड़ी खबरे अब बात करते हर्याणा की ताजा खबरों की आज हर्याणा में एक रोडवेज बस का प्रेशर फाइप फट गया दरसल जिससे बस पर चाला का नियंतरन नहीं रहा आपको बता दे कि यमना नगर में सावारियों से भरी रोडवेज बस तेजी से टोल प्लाजा के डिवाइडर से जा टकराई इस हाथसे में 20 लोगों से अधिक घायल हो गए वही घायलों को अस्पताल में भरती गराया गया जहां पर कुछ को मामली चोट होने के कारण प्राथमिक उप्चार के बाद वापस भेज दिया गया आपको बता दे कि हाथसा थानत छप पर छेतर के मिल्क माज़रा टोल प्लाजा के पास हुआ बताया जा रहा है कि हर्याना रोडवेज बस यमनानगर से सवारी लेकर अंबाला के लिए रवाना हुई थी अंबाला रोडवेज पर मिल्क माजडा टोल प्लाजा पर पहुँशने पर बस का प्रेशर पाइप पढ़ गया जिसे बस पर चाला का नियंतरन नहीं रहा चालाक ने बस को कंट्रोल करने का प्रयास किया लेकिन बस टोल प्लाजा के डिवाइडर से सीधी जाठक रही हर्याणा सरकार इस बार पराली जलाने के मामलों में कमी के लिए परयास रत है दरसल सरकार के आदेश हैं कि जो किसन पराली जलाएंगे उनके खिलाफ एफ आयार दर्ज करवाई जाएगी साथ ही रेड एंट्री भी दर्ज होगी इसके बाबजूत परदेश में पराली जनला बदस्तूर जारी है आपको बता दे कि हर्याणा में पराली जलाने के मामलों में कमी नहीं आ रही है पराली जलाने से रोकने में नाकाम अलग अलग जिलों में तैनाद 24 अधिकारियों करमचारियों को ततकाल प्रभाब से सस्पेंड भी कर दिया गया है वहीं हर्याणा क्रिशी भिवा की तरफ से आदेश जारी किये गए हैं आपको बताने हैं कि सस्पेंड होने वाले करमचारियों में पानिपत के दो, हिसार के दो, जिन्द के दो, कैथल के तीन, करनाल के तीन, फतेहाबाद के तीन, कुरुचेतर के चार, अंबाला के तीन, और सोनिपत के दो करमचारी शामिल है इन सबी की डूटी पर आले जलाने से रोकने के लिए अलग-अलग जिलो में गठित विशेश टीम में लगाई गई थी हर्याणा में नायब सैनी सरकार का मंत्री मंदल तयार हो गया है और इसमें जगहा नहीं बची है ऐसे में अब चुनाब हारने वाले वरिश नेताओ की नज़र CMO पर है क्योंकि राजनीतिक सलहकार कार्रेंग कैबिनेट मंत्री के बराबर ही होता है हर्याणा में भाशपा की तीसरी बार सरकार बनने के बाद आमुख्य मंत्री काराले CMO में एंट्री को लेकर लोबिंग तेज हो गई है भाशपा के कई दिगज नेता इसको लेकर जोड तोड में लगे हुए है वही खुद के मजबूत अजेस्टमेंट के लिए नेताओ ने चंदीगड से लेकर दिली तक अकाओ की दरबार में हाजरी लगाने शुरू कर दी है आपको बता दें कि विधानसवा चुनाब हारे, पूर्व मंत्री कमरपाल गुजर, शुभास, सुधा और असिम गोयल के नाम दोड में चल रहे हैं इस बार विधानसवा चुनाब में भाशपा के आठ मंत्रियों को हार का सामना करना पड़ा है इन में कमरपाल, सुभासुधा, असिम गोयल, जैपी दलाल, संजे सिंग, रणजित, चोटाला, अभे सिंग, यादव और कमल गुपता भी शामिल है साथ ही विधानसवा अध्यक्ष, ग्यानचन, गुपता को भी हार का सामना करना पड़ा भाशपा की ओर से मंत्री मंडल का गठन कर लिया गया है और मंत्री मंडल में कोई भी पद खाली नहीं बचा है यहर्याणा में रिटाइड IAS हधिकारी राजेश खुलड को मुख्य मंत्री नायाप सैनी का चीफ प्रिंसिपल सेकेटरी CPS लगा दिया गया है द्रसल इस बार उन्हें कैबिनेट का रैंक नहीं दिया गया इसे लेका सुमवार राज चीफ सेकेटरी TBSN प्रसाथ की दरफ से ओर्डर जारी हुए आपको बता दे कि तीन दिन पहले भी खुलड के CPS की न्युक्ति के ओर्डर जारी हुए थे तब उन्हें कैबिनेट का रैंक भी दिया गया था हाला कि चार घंटे बाद 12 बजे चीफ सेकेटरी ने उस आदेश पर रोक लगा दी थी वही अगले दिन सुभा ये बाद सामने आई कि तीन सीनियर कैबिनेट मंदरियों ने खुलड की न्युक्ति का विरोध जताया था उनका कहना था कि अधिकारी को कैबिनेट का रैंक देना गलत है खुलड 31 अगस 2023 को रिटायर हुए और रिटायर्मेंट के 24 घंटे के अंदर ही उन्हें ततकालिन सीम मनोहलाल खटर का चीफ प्रिंसिपल सेकेटरी न्युक्त कर दिया गया था तब उन्हें 1982 के वरिश रिटायर्ड आईएस अफज़ड डीम डेसी की जगे ली थी लोग सबसुनाब से ठीक पहले जब बीजेपी ने मनोहलाल खटर की जगा नयाप सैनिको हर्याणा का नया सीम बनाया था राजेश खुललड ही उनके चीफ प्रिंसिपल सेकेटरी रहे तो ये थी दिन बर की ताज़ा सुर्कियों के साथ हर्याणा की खास खबरे कल फिर होगी मुलाकात ऐसी ही कुछ खास और बड़ी खबरों के साथ तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे देश रोजाना का यूट्यूब चानल सबस्क्राइब कीजिए साथ ही तेश रोजाना की खबरे सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन